देहरादून में आज का दिन विधानसभा के लिए प्रदर्शन भरा रहा। दून में आज तीन संगठनों की ओर से अपनी मांगों को लेकर विधानसभा का कूच किया गया। इस दौरान अपनी मांगों को लेकर आज बेरोजगार फार्मासिस्ट युवाओं ने विधानसभा का कूच किया। वहीं उनका कहना है कि वो लोग काफी लंबे समय से अपनी मांगों को लेकर आंदोलन कर रहे हैं, लेकिन सरकार उनकी मांगों को नहीं सुन रही है और बार-बार उन्हें सिर्फ आश्वासन ही मिलते आ रहे हैं। इस दौरान युवाओं ने कहा कि दो दिन पहले उन्होंने मंत्री आवास पर भी धरना दिया था, जिसके बाद विभागीय मंत्री की ओर से उनसे बातचीत की बात कही गई, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। उन्होंने कहा कि अगर उनकी मांगे नहीं मानी गईं तो आंदोलन और अधिक उग्र होगा और इसका खामियाजा सरकार को भुगतना होगा।
पहले ही वार्ता परसों होनी थी, लेकिन स्वास्थ्य मंत्री के द्वारा परसों मना कर दिया गया। कल विधानसभा में उनका उनके द्वारा समय दिया गया, लेकिन शाम को जब हमारी गिरफ्तारी हुई उसके बाद ही उनको उनके द्वारा हमें वार्ता के लिए बुलाया गया। वार्ता हुई, हमारी सकारात्मक वार्ता हुई, लेकिन उन्होंने सिर्फ आश्वासन दिया है, हमें कोई लिखित आश्वासन नहीं दिया गया है। हम किस तरह से हम यकीन करें, क्योंकि हम आश्वासन पिछली सरकारों के द्वारा भी दिए जा रहे हैं और पिछले लंबे समय से हम पत्राचार कर रहे हैं, हमारी बातों पर कोई संज्ञान नहीं लिया जा रहा है।
हर खबर में होगी हमारी नजर। खबरों से जुड़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।